मेरे प्यारे दोस्त, आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। Nani Dadi Ki Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल नई तरह के रेसिपी लेकर आई हूँ। ठीक है, ऐसा रेसिपी आपने शायद बनाया नहीं होगा, बहुत अच्छा लगता है खाने में। चलिए देखिए, हम शुरू करते हैं अपना रेसिपी बनाना। प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करें, लाइक करें। ये देखिए, हमने शुरू किया, दो आलू हमने उबाला, तीन आलू, दो आलू है, बड़ा बड़ा है, इसको हम ले रखे हैं। इसमें मसाला, धनिया, गरम मसाला, जीरा, अजवाइन, मिर्च, हल्दी और थोड़ा सा चाट मसाला, ये हमने इसमें डाला है। ये देखिए, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, ये सब इसमें मसाला में हमने डाल दिया आलू में। नमक और प्याज थोड़ा सा काट करके रखा है, उसको डालेंगे। ये देखिए, छोटा छोटा बारीक बारीक प्याज काटा है, वो इसमें डालेंगे। ये देखिए आप, नाश्ता तो हम तरह तरह के बनाते रहते हैं, कई तरह के, हर चीज़ के, पर इसको देखिए खा करके कितना अच्छा लगेगा बना करके। ये आटा हमने पहले ही करके रख दिया था, बना करके गूंथ करके। अब इसको हमने ले लिया, वो आलू हमने मैश करके सारा उसमें मिला करके रख दिया। अब आलू ये आटा लेकर के इसको लोई बना रहे हैं। ये देखो आप, इसको से कर लेंगे, लोई बनाएंगे। अब इसको फिर थोड़ा सा बेल लेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा बेलेंगे। हाथ से थोड़ा थोड़ा बड़ा कर देंगे, न तो आप बेलना लगा सकते हो। इसमें थोड़ा सा घी लगा दिया हमने, घी या तेल जो भी आपको पसंद हो, आप खाते हो वो लगा सकते हैं। ये देखिए, हमने आलू के मैश करके ना इसके गोले जैसे बना करके रख दिए थे तीन। अब इसको इसे मोड़ेंगे। अब फिर अब इसको बेल लेंगे। ये आलू के पराठा नहीं है, यहाँ पे मैं सोचा आलू पराठा बनने लगा। ये देखिए, इसको हमने बेल लिया, ठीक है, देखते जाइए आप।
ये देखिए, बड़ा से इसको बेल करके कर दिया हमने। फिर इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा दिया। हम्म। अब इसको काट देंगे हम, पतला पतला वो उसका ना काट लेंगे पतले पतले स्टेप में। ये देखो, मैं पिज़्ज़ा कटर से काट रही हूँ, आपके पिज़्ज़ा कटर नहीं हो तो छुरी से भी काट सकते हैं। ये देखिए, बिल्कुल पतला पतला काट दिया आपने। अब इसको थोड़ा सा आटा छिड़क दिया इसके ऊपर। वो छिड़का जाता है आटा तो आप सबको पता ही है, तेल लगने के बाद तो थोड़ा डालना पड़ता है आटा, मैदा जो भी है। अब इसको हम ऐसे इकट्ठा कर लेंगे सारा। ये देखिए, इकट्ठा कर लिया, थोड़ा सा इसे दबा देंगे। अब इसको मोड़ लेंगे इसे, अब फिर इसको बेलेंगे दोबारा से। ये देखिए, पहले हाथ से थोड़ा थोड़ा कर दबाएंगे, फिर उसके बाद बेलन से, हल्के बेलन से, हल्के हाथों से दबा कर नहीं, हल्के हल्के हाथ से बेलिए। दबाने से सारा चिपक जाएगा, हल्के हाथ से रहेगा ना तो चिपकेगा नहीं। इसको केवल बड़ा करना है, थोड़ा बढ़ाना है। अब फिर अब इसको तवा पर डाल देंगे पकने के लिए। ये देखिए, तवा पर डाल दिया ना, पकेगा। अब फिर इसके ऊपर घी लगा करके अच्छी तरह से दोनों साइड से सेंक लेंगे। ये देखिए आप, ये घी लगा दिया। अब इसको दोनों साइड से उलट पलट करके धीमी आंच में थोड़ा सेकिए तो और अच्छा लगेगा, करारा बनेगा। ये हमारा बन गया आलू के लच्छा पराठा। ऐसे पराठा नहीं बनाइए, लच्छा जैसे हम सादा लच्छा पराठा बनाते हैं ना, तो इस तरह से आलू के ये लच्छा पराठा बन गया। धीमे धीमे आंच में सेकिए और हर परत से इसके निकलेंगे आलू के भरे हुए और करारे कुरकुरे अच्छे लगेंगे इसको। ये देखो आप, आलू के लच्छा पराठा हो गया ये। ऐसे चूर चूर नान भी हो जाता है, इसका चूर चूर कर देंगे, चूर चूर पराठा हो जाएगा ये। थोड़े धीमे धीमे आंच में सेकेंगे तो। और चूर चूर बनाने के लिए थोड़ा आटा जो है ना, थोड़ा कड़ा रखिए। मैं तो रोटी जैसे आटा रखी थी। अगर हाथ से चूर चूर करना है इसको पराठा तो थोड़ा आटा कड़ा रखेंगे तो वो अपने आप हाथ से इसे करेंगे ब्रेक तो वो टूट जाएगा, चूर चूर हो जाएगा पराठा। तो ये आलू का चूर चूर पराठा कहिए या लच्छा पराठा कहिए, आप कहाँ से देख रहे हैं, क्या कहते हैं, आपके क्या सलाह है, आप क्या कमेंट में लिखिए, क्या कहा जाएगा इसको, लच्छा पराठा आलू का कि चूर चूर पराठा आलू का। ठीक है, ये देखिए जी, हम हमने बना लिया इसे करके, तीन पराठे बने थे, तीनों हमने बना लिए। देखिए कैसे इसके लच्छे निकल जा रहे हैं, अलग अलग हो जाएंगे, तो अपने आप ही निकले जा रहा है। <laughs> अपने आप निकल जा रहा है तो बहुत अच्छा लगता है ये। ऐसे पराठा हम खाते हैं उसका अलग टेस्ट है, इसका अलग टेस्ट आएगा। खा कर देखिए आप बना करके, फिर हमें कमेंट करिए, बताइए कैसा लगा आपको ये अलग यूनिक सा पराठा आलू का, यूनिक रेसिपी है आलू की पराठा, सही है ना। ये देखो एक एक उसका निकल जाएगा जी आलू के लच्छे पराठे का। ये दही, इसके साथ मीठी दही खाइए, बहुत अच्छा लगता है। आलू पराठा से ना मीठी दही जो है बहुत अच्छा लगता है। दही डाल दिया हमने और अब इसमें थोड़ा सा गुड़ डालूंगी। अगर आप चीनी खाना चाहते हैं तो चीनी डाल दीजिए, मैं तो गुड़ खाती हूँ, गुड़ पाउडर रखा है हमने, वो डाल दिया। आज थोड़ा सा एक अचार रख दिया, आम का अचार है ये। ये देखिए गुड़ हमने डाल दिया, गुड़ पाउडर। आप बहुत खाने में अच्छा लगता है। चलिए हमारा तो खाना तैयार हो गया। आप भी इस तरह से बनाइए, खाइए और हमें कमेंट करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ। नमस्कार।